हेलो दोस्तों, नौलेज सपोर्ट चैनल पर आपका स्वागत है यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर करे ताकि हम आपको और नए वीडियो अपलोड कर सके हमारा आज का चैप्टर है Using More Than One Unit for Stock Item Stock Item Create करते समय एक से ज्यादा Unit का Use कैसे करते है Compound Unit का Use Stock Item में किस प्रकार करते है इसके बारे में हम आज की क्लास में जानेंगे आईए देखते है Compound Unit का Use Stock Item Create करते समय यानि एक से ज्यादा Unit का Use दो Unit का Use Stock Item में किस प्रकार करते है इसके लिए सबसे पहले F11 पीचर में जाकर accounting feature में maintain bill wise details इस option को no करना होगा allow invoicing enter purchase in invoice format इन दोनों option को yes करेंगे control A से इसे accept कर लेंगे escape button का use करते हुए बाहर जाएंगे फिर F12 shortcut की press करेंगे यहाँ पर invoice orders entry enter press करेंगे use common laser account for item allocation इस option को yes किया जाएगा control A से इसे accept कर लेंगे accounts inventory info यहाँ पर use alternate units for stock items इस option को yes किया जाएगा इसके बाद inventory information में जाकर हम unit create करते हैं inventory information unit of measure create यहाँ से हम यूनिट क्रियेट करेंगे लीटर लीटर हमारी यूनिट है यहाँ पर number of decimal places में 3 डालेंगे enter press करके इस यूनिट को accept कर लेंगे इसके बाद दूसरी यूनिट है इसका formal name होगा bag decimal places में यहाँ पर 0 enter press करके इसे accept कर लेंगे as cap बटन का use करते हुए बाहर जाएंगे इसके बाद हम stock item create करेंगे milk 1 upon 2 litre bag अंडर इसका primary रहेगा यूनिट में हम यहाँ पर bag select करेंगे इसके बाद alternate unit में यहाँ पर liter select किया जाएगा यहाँ पर 1 litre is equal to bag यानि कि एक लिटर में दो बैग होंगे milk के half liter milk के इसके बाद enter press करके इस stock item को हम accept कर लेंगे as cap बटन का use करते हुए बाहर जाएंगे इसके बाद हम accounting voucher में जाकर voucher create करेंगे इस transaction को हम purchase voucher में करते हैं purchase voucher के लिए f9 shortcut की press करें parties account name milky corner party name में डाला जाएगा purchase laser में purchase account stock item में milk half liter bag यहां पर हमने 100 बैग purchase किये है saw bag में 50 लीटर milk आएगा क्योंकि एक लीटर में दो बैग आएगे rate होगी इसकी 10 रुपे पर बैग 1000 रुपे अमाउंट आएगा enterprise करके इस transaction को accept कर देंगे दूसरा transaction हम करेंगे sales voucher यह transaction हम दो अपडेल को करेंगे F2 shortcut की press करके 24 2008 जो डेट आ रही है इसे enterprise करके accept कर देंगे sales voucher के लिए F8 shortcut की press करेंगे party name में यहां पर cash डाला जाएगा क्योंकि हम उधार माल नहीं देच रही है नगत बेच रही है इसलिए यहां पर cash आएगा एंटर टेस करके इसे accept कर देंगे sales लेजर में sales account name of item में milk half liter bag यहां पर three bag आएगा तीन बैग में एक पॉइंट पान्सो लीटर यहां पर हम यूनिट को change भी कर सकते हैं पर बैग की जगे पर लीटर भी डाल सकते हैं यहां पर computer की screen पर keyboard पर एल प्रेस करें थर्टी नाइन रुपीज इसका amount होगा यानि की 26 रुपे पर लीटर के हिसाफ से हमने milk बेचा है एंटर प्रेस करके इस transaction एक्सेप्ट कर लेंगे इस तरह हम stock item में alternate compound unit का use करते हैं और उसे accounting voucher में किस तकार use करते हैं transaction के द्वारा हमने देख लिया है इसके बाद हम इसकी रिपोर्स चेक करते हैं एसके बटन का use करें बाहर जाने के लिए रिपोर्स देखने के लिए stock summary पर आकर एंटर प्रेस करें और F1 shortcut की का use करते हुए इसे detail में देखते हैं यहां पर हमारा closing balance बता रहा है 97 bag 10 rupees की rate 970 value इसके बाद F1 shortcut की प्रेस करें show using alternate units इस option को yes करें show tell units of compound units इस option को भी yes करें control A से इसे accept कर दो यहां पर एक नया option add हो गया alternate unit का जहां पर 48.500 लीटर लिख रखा है इसके बाद वापस F12 shortcut की प्रेस करें और इन दोनों option को जिनको हमने अभी yes किया था इसे no कर दें control A से इसे accept कर दें F7 shortcut की प्रेस करें यहां पर F7 shortcut की है show profit की इसे mouse की सहायता से भी click करके भी कर सकते हैं इस प्रकार यहां पर profit show कर रखा है इस तरह से हम stock summary में जाकर profit, outwards और closing balance इस सभी की detail देख सकते हैं आज का हमारे यह chapter यही समापत होता है ठाक्ते वहीग करण आए वहां कर दो ह구나 इसलिए पाल झाल